दोस्तों, इस वीडियो में समझेंगे package.json and package-lock.json के बारे में। जनरली जो भी जो जो भी मॉडर्न फ्रेमवर्क एंड लाइब्रेरी हैं उसमें package.json and package-lock.json बहुत ही important and crucial role play करता है, क्योंकि इसके ज़रिए हम जो भी डिपेंडेंसी है उसको अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों ये एक मेटा डेटा प्रोवाइड करता है आपके प्रोजेक्ट के लिए। ओके, आपके प्रोजेक्ट का मेटा डेटा प्रोवाइड करता है, डिपेंडेंसी एंड स्क्रिप्ट्स का इंफॉर्मेशन यहाँ पे रहता है, ताकि जो है आपका प्रोजेक्ट को बड़े आसानी से मैनेज किया जाए और मेंटेन किया जाए, क्योंकि उसके वर्जन भी डिफाइन है, जो भी डिपेंडेंसी यूज हुआ है उसका वर्जन डिफाइंड है। तो लेटर ऑन अगर किसी को अपग्रेड करना पड़ा तो आप यहाँ से कर सकते हैं, उसके वर्जन को चेक कर सकते हैं कि कौन सा वर्जन अवेलेबल है। ओके, एंड जो भी यहाँ पे डिपेंडेंसी है उसको जो है इंस्टॉल भी कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि गिट यूज करते हैं, Version Control यूज करते हैं, तो जब गिट यूज करते हैं दोस्तों तो जो बहुत बड़ा फाइल हो जाए फोल्डर है Node Modules, बेसिकली जो भी डिपेंडेंसी है सब इसके अंदर इंस्टॉल होते हैं। तो, तो क्योंकि इसके अंदर इंस्टॉल है और बहुत बड़ा फोल्डर हो जाता है तो उसे पुश करने की ज़रूरत नहीं है, उसको Version Control I mean जब Version Control यूज करते हैं तो उसको पुश नहीं करना पड़ेगा आपको इतने बड़े फाइल को। ओके, वो क्योंकि दोबारा से इंस्टॉल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास है package.json, तो NPM command run करके NPM install command जितने भी लिस्टेड डिपेंडेंसी हैं उसको इंस्टॉल कर लीजिए, सिंपल। तो हम लोग लाइन बाय लाइन समझते हैं। नेम दोस्तों ये प्रोजेक्ट का नेम है और ये पूरे प्रोजेक्ट का मेटा डेटा इंफॉर्मेशन स्टोर होता है। डिपेंडेंसी क्या है, ये प्रोजेक्ट से रिलेटेड ही चीज़ें हैं यहाँ पे कि कौन कौन से डिपेंडेंसी यूज हुए हैं। तो आप जो है प्रोजेक्ट का नेम यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं, एंड then version, इसका वर्जन क्या है वो स्पेसिफाई कर सकते हैं, एंड then और भी चीज़ें होते हैं जैसे डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं, फ़िलहाल इसमें नहीं है, वो ऑप्शनल है, डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हैं, क्योंकि प्रोजेक्ट के बारे में जितना डिटेल में क्लियर कीजिएगा उतना बेटर होगा। आई I mean mean, जितना डिटेल में आप डिस्क्राइब कीजिएगा, तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट किसके बारे में है। ओके, मान लीजिए कि अगर ये इंटरनल प्रोजेक्ट है तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट बहुत सारे लोग यूज कर रहे होते हैं और बहुत सारे डेवलपर यूज कर रहे होते हैं, तो ये डिस्क्रिप्शन यूजफुल हो जाता है। और फिलहाल ये Node.js का प्रोजेक्ट तो है नहीं, Node.js का प्रोजेक्ट अगर होता तो कुछ मेन फाइल भी डिफाइंड होते हैं, मीन्स JavaScript का एंट्री फाइल वो भी डिफाइंड होता। तो फिलहाल ये हमारा केवल मैनेज करने के लिए है, हमारा एंगुलर में एंगुलर के प्रोजेक्ट को एंड उसके डिपेंडेंसी को मैनेज करने के लिए यूज होता है।
ओके, तो अब अगेन स्क्रिप्ट में क्या होता है दोस्तों, कई सारे कस्टम स्क्रिप्ट होते हैं, उसको आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं जो कि NPM कमांड से रन होंगे। ओके, NPM कमांड से यहाँ पे रन कर सकते हैं इन सारे स्क्रिप्ट को। And dependency is just external package, external package जिसको आप NPM इंस्टॉल करके कमांड यूज करके आप जो है इंस्टॉल कर सकते हैं, ये एक्सटर्नल package है। But what is a dev dependency? Again आपके मन में क्वेश्चन आएगा what is a dev dependency. तो दोस्तों डिपेंडेंसी एंड डेव डिपेंडेंसी में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों ही package को ही मैनेज कर रहे हैं। देखिए दोनों में वर्जन डिफाइंड है तो एंड यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं, और दोनों ही चाहे आप ऐड कीजिए डिपेंडेंसी में या फिर डेव डिपेंडेंसी में, इन बोथ कंडीशन जब आप npm install command run करते हैं तो दोनों ही package इंस्टॉल होते हैं और Node Modules में इंस्टॉल होते हैं। Node Modules में कोई ऐसा डिफ्रेंसिएशन करने का कुछ ऐसा टेक्निक नहीं है कि अगर डिपेंडेंसी में होगा तो अलग टाइप से बिहेव करेगा और डेव डिपेंडेंसी में होगा तो अलग टाइप के आ, से बिहेव करेगा। ये जस्ट आप एक कैटेगराइज कर दिए यहाँ पे, और इसका दोनों का एक मीनिंग होता है। वो मीनिंग क्या होता है कि डिपेंडेंसी मतलब ये प्रोजेक्ट से रिलेटेड डिपेंडेंसी है। जैसे एंगुलर का प्रोजेक्ट है तो एंगुलर का कोर, एंगुलर का कंपाइलर, कॉमन, एनिमेशन जो इस प्रोजेक्ट के अंदर डेवलप, जो प्रोजेक्ट के अंदर यूज हुआ है वो हो गया dev dependency and sorry dependency. मैं फिर से करेक्ट करता हूँ, डिपेंडेंसी जो प्रोजेक्ट के अंदर जो चीज़ें यूज हुई हैं, बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो प्रोजेक्ट के अंदर यूज नहीं होता, वो केवल डेवलपमेंट के दौरान चाहिए, तो उसको बोलते हैं डेव डिपेंडेंसी। अब फॉर एग्जांपल मैं बताऊं तो टाइप स्क्रिप्ट, ओके, तो टाइप स्क्रिप्ट दोस्तों वो चाहिए I mean I mean development के दौरान चाहिए। एंगुलर का C L I means N G command जो रन करते हैं वो डेवलपमेंट के दौरान चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो यहाँ पे देख रहे हैं, कुछ बिल्ड जब एंगुलर बिल्ड करते हैं तो फिर वो डेवलपमेंट के दौरान चाहिए। बट ये सारे जो चीज़ हैं एंगुलर कोर और ये सब, ये प्रोडक्शन में भी जाता है। इसके कोड जो होते हैं ना वो प्रोडक्शन में भी जाते हैं। ये जो है आपका जो मेन प्रोजेक्ट है, मेन प्रोजेक्ट का, मेन प्रोजेक्ट में जैसे मान लीजिए जब इसको बिल्ड करेंगे इस प्रोजेक्ट को, इसका बाइनरी क्रिएट करेंगे तो उसमें कुछ लॉजिक्स जो है यहाँ से उठाए गए होंगे। इसका मतलब ये है कि just a combination of this library and your code, उसका कॉम्बिनेशन होता है। और डेव डिपेंडेंसी जस्ट एक टूल है।
जो हो सकता है कि टेस्टिंग लाइब्रेरी हो गया जो केवल टेस्टिंग के लिए चाहिए, राइट। एंड then building के लिए एंगुलर को बिल्ड करेंगे उसके दौरान चाहिए। तो इस प्रकार से डेव डिपेंडेंसी केवल डेवलपमेंट के लिए चाहिए। तो आप जस्ट कैटेगराइज करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, आप डिफाइन कर सकते हैं कि कोई भी लाइब्रेरी यूज कर रहे हैं तो केवल डेवलपमेंट के पर्पज़ से यूज कर रहे हैं या फाइनल जब बाइनरी बनेगा, H T M L, C S S, JavaScript का कोड बनेगा तो उसमें भी वो चीज़ जाएगा, ब्राउज़र में भी वो चीज़ें जाएंगी। तो टाइप स्क्रिप्ट ब्राउज़र में थोड़ी जाएगा, वो तो एक बार ट्रांसपाइल होके आपको एक JavaScript का आउटपुट दे देगा, बात ख़त्म। ओके, एंड टेस्टिंग का टूल है, वो प्रोडक्शन में तो नहीं जाने वाला, प्रोजेक्ट में तो, प्रोजेक्ट के बाइनरी में तो नहीं जाएगा। ये जो टेस्टिंग से रिलेटेड टूल है डेवलपमेंट के दौरान चाहिए। तो दोस्तों आप समझ गए कि डिपेंडेंसी एंड डेव डिपेंडेंसी में क्या डिफरेंस है। एंड यहाँ पे script N P M, N P M, N P M start use करेंगे तो एन जी सर्व रन हो जाएगा। एन जी सर्व यूज की रन कर कीजिए या फिर N P M start, N P M build कीजिएगा तो एन जी बिल्ड के इक्विवेलेंट हो गया। तो आप जो है स्क्रिप्ट टैग में डिफाइन कर सकते हैं। तो आप बोलेंगे कि NPM स्टार्ट क्यों यूज करें, एन जी सर्व भी तो ज़्यादा ईजी लगता है। तो दोस्तों ऐसे भी कर सकते हैं, बट कई बार क्या होता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं N G build hyphen hyphen watch hyphen hyphen configure configuration development, okay. तो इतना सारा आपको रन करना पड़ेगा। कई बार इससे बड़े बड़े कमांड भी हो सकते हैं। तो सारे कमांड को एक बार में रन करने के लिए दोस्तों आप आ, ये कमांड यूज कर सकते हैं, जैसे NPM बिल्ड, ओके, तो ये हमारा रन हो जाएगा। और अगर इसमें आई मीन रन होने का मतलब क्या है, जो कुछ भी लिखा है सब रन हो जाएगा, जो कुछ भी रन करना चाहते हैं। तो ये होता है। तो मैं ना एक बार रन करके देखता हूँ। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा N P M, N P M start. दोस्तों मैं यहाँ पे N P M start use किया हूँ और मैं एन जी सर्व यूज नहीं किया हूँ, बट देख सकते हैं यहाँ पे एन जी सर्व ये यूज हो रहा है, क्योंकि दोनों दोनों इक्विवेलेंट हो गया है इस कंडीशन में। और कई बार हम लोग क्या करते हैं ना, N G serve hyphen hyphen open use करते हैं, एक फ्लैग दे देते हैं कि कंपाइल तो होगा और वो ओपन भी हो जाएगा ब्राउज़र में। तो अगर हम यहाँ पे दे देंगे तो उतना सब कुछ लिखने के जगह पे जो है NPM स्टार्ट लिख देंगे तो इक्विवेलेंट हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों नोटिस कर सकते हैं कि ये जो वर्जन है, ये वर्जन में ये जो है टिल्डा सॉरी कैरेट और टिल्डा, ओके, आ, कहीं टिल्डा भी नोटिस कर सकते हैं। ये देखिए ये हो गया टिल्डा और कैरेट। ये क्यों यूज हुआ है आप ये नोटिस कर सकते हैं, ये एग्जैक्ट वर्जन क्यों नहीं है। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम लोग एग्जैक्ट वर्जन डिफाइन नहीं करते, मतलब टिल अगर आप ये कैरेट यूज करते हैं, ये सिंबल है कैरेट, अगर कैरेट यूज करते हैं तो आप ये बोल रहे हैं कि 17 से पहले तक का वर्जन जो कुछ भी है हम वो वर्जन पिक करेंगे। मतलब मान लीजिए कि npm install, npm install command run करेंगे तो जो सेकेंड टाइम जो इंस्टॉल होगा वो एग्जैक्ट सेवन सिक्सटीन पॉइंट टू नहीं होगा, 16.2.0 नहीं होगा, ये बदल सकता है। तो ये कहाँ तक जा सकता है, तो ये जाएगा सेवनटीन, सेवनटीन से पहले तक का, 16.9 हो सकता है, 16.9.8 हो सकता है, तो ऐसे हो सकता है। तो बेसिकली ये जो कैरेट है ना वो मेजर वर्जन को रिप्रेजेंट करता है, मीन्स मेजर जो वर्जन है वहाँ तक ये चेंज हो सकता है। ओके, तो मोस्टली ये कंपैटिबल होता है दोस्तों। जो मेजर वर्जन जो होता है ना वो उसमें ज़्यादा मेजर चेंजेस आते हैं, बट ऐसे न्यू न्यू पैचेस तो हमेशा आते ही रहते हैं। तो इसीलिए दोस्तों ये जो है वर्जन एग्जैक्ट वर्जन नहीं यूज हुआ है, ये जो है आ, आ, ये जो है कंपैटिबल वर्जन यूज हुआ है। ओके, इसका मतलब ये है कि सेवनटीन, सेवनटीन तक, मतलब जो मेजर वर्जन होता है मेजर वर्जन से पहले तक, ओके, तक का वो पिकअप कर सकता है। तो जो ब्रेकिंग चेंजेस है, कहने का मतलब ये है कि जो breaking changes, major version is a breaking changes, तो ब्रेकिंग चेंजेस से पहले तक का सारा कंपैटिबल वर्जन के लिए ये अलाउड किया गया है। इस सिंबल को देकर हम ये इंस्ट्रक्शन दे चुके हैं कि अब जो है npm install command use करके कोई इंस्टॉल करेगा तो वो जो वर्जन होगा वो मेजर वर्जन से पहले तक होना चाहिए। अब हम आते हैं ये टिल्डा, ओके, टिल्डा क्यों यूज करते हैं? तो दोस्तों टिल्ड बोलें टिल्डा बोलें, टिल्डा में दोस्तों ये थोड़ा सा अलग होता है। ये क्या करता है, आ, जैसे पैच रिलीज हो गया, ठीक है, तो जैसे होता है ना पैच आ, कुछ रिलीज होते रहता है, तो दो, दोस्तों यहाँ पे क्या नोटिस कर सकते हैं 16.2.0, तो एंगुलर में कैरेट यूज करने पे क्या होता था, 17 तक जा सकता था, 17 तक नहीं 17 से पहले तक ये जा सकता था। बट अगर आप टिल्डा यूज करते हैं तो ये जो मेजर आई मीन जो पैच वर्जन है, मीन्स देखिए ये जीरो जो है ना, zero one two three four five six ऐसे होता है, तो ये 9 तक जा सकता है, 7.9 तक मैक्स टू मैक्स जाएगा। मतलब आप समझे ये माइनर वर्जन को रिप्रेजेंट करता है। जो कैरेट होता है मेजर वर्जन को रिप्रेजेंट करता है और जो टिल्डा होता है वो माइनर वर्जन को रिप्रेजेंट करता है।
क्यों? क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है ना कि अगर ऐसे मेजर वर्जन को टारगेट कर देंगे, अपग्रेड अगर ये कर देगा तो कुछ major I mean breaking changes आ सकते हैं। तो दैट्स वाई इस कंडीशन में हम लोग टिल्डा यूज करते हैं, क्योंकि ये जो केवल पैच वर्जन है उसी को अलाउ करेंगे, वो मेजर वर्जन तक अलाउ नहीं करेंगे। तो सेवन पॉइंट एट पॉइंट अगर जीरो है तो मतलब ये नाइन तक जा सकता है, नाइन से पहले तक, zero one two three four five six seven eight nine, nine तक जा सकता है। ये देखिए, ये जो जीरो है, जो ये पैच वर्जन होता है, ये पैच वर्जन होता है दोस्तों, मतलब पैच में छोटा छोटा फिक्सेस आते रहते हैं, जो कि मेजर कोई ब्रेकिंग चेंजेस कुछ भी नहीं होता, बस वो थोड़े पैचेस आते रहते हैं, तो उसका वर्जन जो है अपडेट होते रहता है one two three four five six. तो ये होता है ये टिल्डा। अब यहाँ पे एक नोटिस कीजिएगा कि जो एंगुलर से रिलेटेड जो लाइब्रेरी है, एंगुलर से रिलेटेड जो डिपेंडेंसी है, उसमें कैरेट यूज हुआ है। मतलब एंगुलर को पता है कि हमारा जो मेजर वर्जन होगा उससे मेजर वर्जन से पहले तक में ज़्यादा ब्रेकिंग चेंजेस नहीं आने वाले, इसीलिए यहाँ पे दोस्तों ये कैरेट यूज हुआ है। और ये जो आर एक्स जे एस है, आर एक्स जे एस तो एंगुलर का है नहीं, ये तो थोड़ा थर्ड पार्टी हो जाता है। टी एस लिब है, zone dot G S J S है, तो इसमें ना टिल्डा यूज हुआ है। क्यों? क्योंकि ये केवल पैच वर्जन अलाउ कर रहा है। ओके, तो आई होप आप समझ सकते हैं। और एक चीज़ और यहाँ पे देख लीजिए, जब डेव डिपेंडेंसी में देखेंगे तो इसमें एंगुलर बिल्डर के लिए कैरेट यूज हुआ है and otherwise tilde maximum cases में यूज हुआ है, क्योंकि इससे ज़्यादा प्रोजेक्ट में कुछ ब्रेकिंग चेंजेस नहीं आने वाले, इसीलिए ऐसा ये आई मीन प्रोजेक्ट में ब्रेकिंग चेंजेस नहीं आने वाले, बट फिर भी uh, ये जो डेवलपमेंट के दौरान जो डिपेंडेंसी है वो भी उसका भी वर्जन करेक्ट होना चाहिए और वो कंपैटिबल होना चाहिए। तो ये जस्ट कंपैटिबल बनाने के लिए कैरेट और टिल्डा यूज करते हैं। डिफरेंस यही है कि टिल्डा में माइनर वर्जन और पैच वर्जन तक जो है अपग्रेड अलाउ है, एंड कैरेट में लेटेस्ट और मेजर वर्जन तक अलाउ है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं package-lock.json के बारे में। तो package.json के बारे में तो आपने समझ लिया। अब दोस्तों package-lock.json क्या होता है, आ, कई बार आपने यहाँ पे नोटिस करा था कि ये जो कैरेट है ना, कैरेट और टिल्डा यूज कर रहे हैं, मतलब एग्जैक्ट वर्जन नहीं है, वो कंपैटिबल वर्जन है। अब मान लीजिए कि कई बार ऐसा भी हो सकता है कि कुछ पैचेस है और क्योंकि अभी जो हम यूज कर रहे हैं, मान लीजिए कि अभी हम सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं, तो अभी जो इंस्टॉल हुआ है, जो पैकेज का वर्जन है, वो एग्जैक्ट वर्जन इंस्टॉल हुआ होगा। ऐसे तो आधा अधूरा वर्जन तो होता नहीं है। तो इंस्टॉल जो भी वर्जन हुआ है वो कौन सा वर्जन इंस्टॉल हुआ है वो डिफाइंड होता है दोस्तों package-lock.json में। package-lock.json में अक्सर ऐसा होता है कि एग्जैक्ट वर्जन एग्जैक्ट वर्जन डिफाइन होता है। अब उसका एडवांटेज क्या है, तो कई बार क्या होता है कि मान लीजिए कि अगर मान लीजिए package-lock.json डिलीट कर देंगे तो क्या होगा, डिलीट कर देंगे तो आ, हमारा डिपेंडेंसी तो इंस्टॉल होगा, बट उसके साथ साथ package-lock.json फिर से एक फाइल जनरेट हो जाएगा और कौन सा वर्जन, एग्जैक्ट वर्जन इंस्टॉल हुआ है वो सब लिस्ट हो जाएगा, ताकि फ्यूचर में अगर हमको ये पता करना हुआ कि हम तो ऐसे कंपैटिबल वर्जन ही दिए थे, एग्जैक्ट वर्जन तो दिए नहीं है, तो जो इंस्टॉल हुआ है वो कौन सा वर्जन हुआ है, तो वो डिफाइन करने के लिए, वो जानने के लिए आप package-lock.json जाकर चेक करेंगे कि वो एग्जैक्ट वर्जन जो है package-lock.json में डिफाइंड होगा कि एग्जैक्टली क्या है। तो क्योंकि यहाँ पे आप नोटिस करेंगे तो कुछ डिपेंडेंसी, डेव डिपेंडेंसी देख सकते हैं जो एंगुलर से रिलेटेड है, उसमें भी अभी भी कैरेट ही यूज किया गया है। ओके, एंड uh, ये बेसिकली ये जो पैकेज है ना, ये पैकेज पैकेज और जे, JSON का ये जस्ट रेप्लिकेशन है। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों एग्जैक्ट वर्जन डिफाइन होता है। अब जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, जस्ट मैं अब ये ये देख सकते हैं node module Angular dev kit build Angular. अगर आप package.json में देखेंगे तो ये है, ये चीज़ है डेव डिपेंडेंसी के अंदर है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है 16.2.0, बट यहाँ पे नोटिस करेंगे तो यहाँ पे वर्जन 16.2.0 ये एग्जैक्ट वर्जन है, ये कंपैटिबल वर्जन नहीं है, एग्जैक्ट वर्जन है। और ये भी इंफॉर्मेशन है कि कहाँ से कहाँ पे ये पैकेज मौजूद है। तो दोस्तों ये देखिए registry dot N P M J S dot O R G Angular dev kit something like that, तो उसका रजिस्ट्री यू आर एल भी यहाँ पे दिया गया है। ओके, मतलब कहाँ से डाउनलोड होगा उसका इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है। अदरवाइज दोस्तों NPM का कॉन्फ़िगरेशन आप करते हैं, अगर आप अगर यहाँ पे मैं टालूँ, आई थिंक मैं ना मैं एक और काम करता हूँ, मैं new Windows new Windows open करता हूँ और मैं न्यू विंडोज़ ओपन करके मैं यहाँ पे जो है एक टाइप करता हूँ N P M config, N P M config, let's see क्या आउटपुट आता है। N P M N P M config काम नहीं कर रहा है। N P M config and then यहाँ पे एडिट एडिट लिखते हैं, लेट्स सी क्या होता है। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों ये एक ओपन हो गया, NPM से रिलेटेड कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ पे अवेलेबल। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे दोस्तों रजिस्ट्री यूआरएल आपको देखने को मिलेगा। लेट्स सी कहाँ पे है, आ, कहीं ना कहीं होना ही चाहिए। तो तो मीन्स उसका जो भी कॉन्फ़िगरेशन है NPM से रिलेटेड, मीन्स NPM जो नोड पैकेज मैनेजर, तो वो यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे कहीं ना कहीं होना चाहिए। आ, मैं यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्री, तो रजिस्ट्री क्या है लिखा हुआ registry dot N P M J S dot O R G. तो जो भी पैकेजेस वगैरह डाउनलोड होंगे वो यहाँ से होंगे। कई बार क्या होता है कि हम लोग प्राइवेट रेपोजिटरी यूज करते हैं, प्राइवेट रजिस्ट्री यूज करते हैं। जैसे आप किसी कंपनी में काम करेंगे तो कंपनी में दोस्तों क्या होता है कि बाहर से NPM जो ग्लोबल, आई मीन जो ग्लोबल सभी के लिए अवेलेबल है, वहाँ से जो है डाउनलोड नहीं होता, वो सिक्योर प्लेसेस से डाउनलोड होते हैं। मतलब कंपनी का खुद का एक रजिस्ट्री डिटेल होता है, वो प्राइवेट होता है, वहाँ से जो है डाउनलोड होता है। मैं देखा हूँ कि लोग जो है कंपनी में काम करते हैं तो कंपनी का वीपीएन यूज करते हैं। वीपीएन यूज करने के बाद ही जो है कंपनी का जो यूआरएल है, मीन्स जो प्राइवेट रिपोजिटरी है, उसको एक्सेस कर सकते हैं। ओके, तो कंपनी का वीपीएन यूज करना पड़ता है। तो उसी टाइप से ये ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ना, ये प्राइवेट भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है world Gyan dot com dot N P M J S, world Gyan dot com भी हो सकता है। Okay, world world Gyan dot com slash and then वहाँ पे डाल दिए प्रोजेक्ट का नेम, और वो प्रोजेक्ट होना भी चाहिए, ऐसा नहीं है कि केवल डाल देने से हो जाएगा। डाउनलोड होगा तो उसका लोकेशन देना पड़ेगा ना कि कहाँ से डाउनलोड करें, उसका लिंक क्या होना चाहिए, तो उसका एड्रेस आप ऐसे करके दे सकते हैं। हालांकि जो package-lock.json है दोस्तों, आपने यहाँ पे नोटिस किया, यहाँ पे सारा पूरा पाथ है, resolved by registry dot N P M J S dot O R G, पूरा एकदम पाथ दे दिया है। अगर ये आप डालेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। ओके, तो उससे रिलेटेड एंड uh, उसके डिपेंडेंसी आप देख सकते हैं। एंगुलर बिल्ड करने के लिए, मैं आई मीन दिस, इसके लिए, इस लाइब्रेरी के लिए भी कुछ डिपेंडेंसी होते हैं, वो भी डिपेंडेंसी लिस्टेड है यहाँ पे। ओके, तो वो सारे डिपेंडेंसी यहाँ पे इंस्टॉल होंगे, तब जाकर वो सही से काम करेगा। उसी टाइप से अलग अलग डिपेंडेंसी के यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके, बहुत बड़ा लिस्ट है एक्चुअली, तो इसमें हम हम लोग देख सकते हैं, स्पेसिफाई कर सकते हैं। ओके, ये बहुत बड़े लिस्ट से लिस्ट से तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। आप बोलेंगे कि ये सब चीज़ तो अवेलेबल ही नहीं है package.json में, बट उसका भी यहाँ पे कुछ कुछ वर्जन लिखा हुआ आ रहा है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि जो भी यहाँ पे डिपेंडेंसी है ना, ये डिपेंडेंसी भी किसी पे डिपेंडेंट होते हैं। जैसे आपका प्रोजेक्ट आपका प्रोजेक्ट इन सारे डिपेंडेंसी के ऊपर डिपेंडेंट है। उसी टाइप से ये जो एंगुलर आई मीन जिसने एंगुलर का फाइल डेवलप किया है, आई मीन जो एंगुलर डेवलप किया है, एंगुलर के जो लाइब्रेरी है उसके लाइब्रेरी भी किसी दूसरे लाइब्रेरी पे डिपेंडेंट हो सकते हैं, तो उसको लिस्ट किया गया है यहाँ पे। वो चीज़ें इसीलिए ऐसे चीज़ें आप देख रहे हैं नेम जो फ़िलहाल package.json में अवेलेबल नहीं है, बट ये सारे डिपेंडेंसी जो है वो उस पर डिपेंड करते हैं, तो उसका भी लिस्ट दिया गया है, उसका एग्जैक्ट वर्जन डिफाइन किया गया है। और एग्जैक्ट वर्जन डिफाइन करने से क्या होगा कि मान लीजिए कि आपने package dot JSON and package lock dot JSON अगर किसी को भी दे दिया, ओके, किसी भी आ, किसी को भी दे दिया, तो वो जो है ना प्रोजेक्ट ब्रेक नहीं होगा, क्योंकि वही वर्जन इंस्टॉल वहाँ पर भी होगा जो यहाँ पर हुआ था। किसी दूसरे को अगर दे दिए तो वो भी जो है वही एग्जैक्ट वर्जन यूज कर सकता है। तो उसके लिए आपको package-lock.json देना पड़ेगा, अगर ये नहीं देंगे तो नहीं होगा। ओके, अगर वो npm install command run कर दिया तो एग्जैक्ट वर्जन वो नहीं रहेगा, वो डिफरेंट वर्जन हो जाएगा। उस समय के हिसाब से जो लेटेस्ट पैचेस वगैरह रिलीज हुए हैं उसके अकॉर्डिंग वो सारे वर्जन आ जाएंगे, बट एग्जैक्ट वर्जन अगर देना है तो package-lock.json आपको देना पड़ेगा। तो अगेन मैं समराइज कर देता हूँ कि package lock dot JSON exact dependency version को डिफाइन करता है और उसको रिजॉल्व करता है। ओके, और ये जो है डिपेंडेंसी ट्री, डिपेंडेंसी ट्री को भी मैनेज करता है, क्योंकि जो यहाँ पे पैकेजेस है ना वो भी किसी दूसरे पैकेज पे डिपेंड करते हैं, तो एक ना ट्री स्ट्रक्चर क्रिएट होता है। तो दोस्तों जब हम npm install command कर, रन करते हैं तो जो भी इस जो भी हमारे डिपेंडेंसी है उसके डिपेंडेंसी भी उसके साथ साथ इंस्टॉल होते हैं। तो, तो जो इंटायर डिपेंडेंसी ट्री है वो package-lock.json में स्पेसिफाई होता है, package-lock.json में होता है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे कई सारे चीज़ें हैं। ये जो चीज़ें हैं वो बहुत सारे ऐसे डिपेंडेंसी है जो इस पे डिपेंड कर रहे होते हैं, तो पूरा ट्री स्ट्रक्चर यहाँ पे अवेलेबल है। मैं जो है ना आपको एक यहाँ पे दिखाने के लिए मैं फाइंड आउट करता हूँ, जैसे टाइप स्क्रिप्ट हो गया तो टी एस यहाँ पे लिखते हैं एंड जस्ट ये पैकेज इंस्टॉल कर लेते हैं R X J. Suppose R X J S, R X J S is एक, एक थर्ड पार्टी लाइब्रेरी है। ओके, आर एक्स जे एस, ये देखिए आर एक्स जे एस इसमें यूज हुआ है, it's okay. And then ये आर एक्स जे एस यूज हुआ है बिल्डर के लिए, एंगुलर का बिल्ड के लिए, एंड then web pack के लिए, and then Angular core, Angular core में भी आर एक्स जे एस यूज हुआ है।
यहाँ पर भी, बट यहाँ पे नोटिस कीजिएगा आर एक्स जे एस का एग्जैक्ट वर्जन यहाँ पे डिफाइन किया है, ये कंपैटिबल वर्जन नहीं है, एग्जैक्ट वर्जन है। तो ये भी देख लीजिए, एंगुलर कोर का वर्जन है, आर एक्स जे एस का वर्जन डिफाइन किया गया है six point five and seven point something, okay, तो दोनों के बीच का ये रहा आर एक्स जे एस का वर्जन। तो आई होप कि आप समझ सकते हैं आ, क्या डिफरेंस है। तो अगेन इसके एडवांटेज को मैं आपको बता देता हूँ कि package-lock.json में एग्जैक्ट वर्जन डिफाइन होता है, ओके, एक तो ये एडवांटेज हो गया। दूसरा डिपेंडेंसी ट्री, जो भी डिपेंडेंसी होते हैं उसके भी डिपेंडेंसी होते हैं, वो सब कुछ यहाँ पे लिस्टेड होता है, वो एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर क्रिएट कर देता है। तो सारा डिटेल यहाँ पे मौजूद होता है उस विथ एग्जैक्ट वर्जन। उसके बाद दोस्तों क्या होता है, क्योंकि ये एग्जैक्ट वर्जन डिपेंडेंसी का अवेलेबल है तो एक टाइप का एक सिक्योरिटी प्रोवाइड कर देता है। ओके, मीन्स फ्यूचर में जो है अगर बहुत सारे डेवलपर अगर काम कर रहे हैं और uh, तो डेवलपर का वैसे कोई रोल नहीं है यहाँ पे, सॉरी। अगर बहुत सारे लोग आई I mean mean, बहुत सारे डिपेंडेंसी अगर अवेलेबल हैं तो ये एक लॉकिंग का फैसिलिटी प्रोवाइड कर देता है, जिससे क्या होगा कि जो अनएक्सपेक्टेड बग वगैरह आते, ओके, अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर जो शो करता वो नहीं करेगा, क्योंकि ये लॉक हो गया है, एग्जैक्ट वर्जन वहाँ पे स्पेसिफाई है। ओके, तो जो अलग अलग डेवलपर होते हैं, जैसे आप डेवलप कर रहे हैं और कोई दूसरा डेवलप कर रहा है और package lock dot JSON file दे दिए, तो सेम चीज़ वो भी यूज करेगा, सेम एग्जैक्ट वर्जन वो यूज करेगा with the same dependency. Dependency के भी जो डिपेंडेंसी है वो भी उसका भी वर्जन स्पेसिफाई किया गया है। तो सारे डेवलपर एक ही एक ही टाइप का वर्जन यूज करेंगे, तो ये थोड़ा सा बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाता है और अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर और बग्स नहीं आते। और कई बार दोस्तों क्या होता है, जब डिप्लॉय करते हैं तो package dot package lock dot JSON को भी वहाँ पे भेजना होता है, आई मीन यूज करना होता है। उससे क्या होगा कि कॉन्सिस्टेंसी मैन कॉन्सिस्टेंसी मेंटेन रहेगा, वहाँ पर भी जो लोकल में जैसा चल रहा था वैसा प्रोडक्शन में भी यूज होगा, क्योंकि कई बार माइनर चेंजेस भी अगर आते हैं ना दोस्तों वर्जन से रिलेटेड, तो चीज़ें बहुत बदल जाती है और कई बार अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर देखने को मिलता है। और एक और एडवांटेज है कि जब हम N P M install command use करते हैं and package lock dot JSON available नहीं होता है, तो दोस्तों ये क्या करता है कि package lock dot JSON file create करेगा और जो जो एग्जैक्ट वर्जन उसको फाइंड आउट किया रेपोजिटरी से, रजिस्ट्री से, ओके, जो भी एग्जैक्ट वर्जन फाइंड आउट किया वो सबको लिस्ट करता है और उसके सारे ट्री को भी लिस्ट करता है, उसके डिपेंडेंसी के भी जो डिपेंडेंसी मौजूद होते हैं उसको भी लिस्ट करता है कि कौन सा एग्जैक्ट वर्जन हमने यूज किया।
तो, तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। तो थोड़ा सा ना फास्टर इंस्टॉलेशन हो जाता है अगर ये मौजूद रहेगा तो, क्योंकि यहीं से फाइंड आउट करेगा, एग्जैक्ट वर्जन पिक करके इंस्टॉल कर देगा। तो ये सारे दोस्तों एडवांटेज हैं package-lock.json के। जनरली लोग डिलीट कर देते हैं इसे, और ये अपडेट होता रहता है ना, package npm install command run करेंगे तो ये अपडेट हो जाएगा, ये क्रिएट भी हो जाएगा। ये ऑप्शनल होता है टोटली, बट यूज करना बेटर होता है, यूज करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। सो आई होप कि आपको समझ में आ गया what is the difference between package.json and package-lock.json। अगर फिर भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, thank you very much for watching this video. Have a nice day.